हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज़ाद ग्रुप ऑफ एजुकेशन में। आप सभी जानते हैं कि भारतीय इतिहास के UPSC द्वारा पूछे गए पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों के बारे में हम बात कर रहे हैं। इससे पहले की दो क्लासेस में आपको 2022 और 2021 के क्वेश्चंस का डिस्कशन मिल चुका है और आज हम बात करेंगे इस वीडियो में 2020 के क्वेश्चंस की। ठीक है, तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारा आज का डिस्कशन। पहला क्वेश्चन है, भारत के संदर्भ, भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। प्रसिद्ध स्थल आपको दिया हुआ है भीलसा, द्वार समुद्र, गिरनार और स्थानेश्वर, और साथ में आपको वर्तमान राज्य दिया हुआ है कि वर्तमान में किस राज्य में ये अवस्थित हैं। ठीक है, बहुत इजी सा सिंपल सा क्वेश्चन है। भीलसा मध्य प्रदेश, द्वार समुद्र महाराष्ट्र, गिरिनगर गुजरात और स्थानेश्वर उत्तर प्रदेश। मुझे लगता है अगर आपने ठीक से तैयारी की है तो आपको यह आ, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन लगेगा, क्योंकि दो चीज़ों को आप बहुत आसानी से एलिमिनेट कर पाते हो। द्वार समुद्र हम सब जानते हैं कि कर्नाटक में होयसल राजवंश की या होयसल साम्राज्य की क्या थी राजधानी के रूप में हमने इसे पढ़ा होता है, राइट। और स्थानेश्वर के बारे में भी हम देखते हैं कि हर्षवर्धन से संबंधित यह राजधानी रही या स्थान रहा, हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले में हमें देखने को मिलता है। तो आप इन दोनों को जब हटा देते हो तो दो और चार को हमें हटाना है, दो यहाँ से हट गया, चार यहाँ से हट गया, चार यहाँ से हट गया, तो एक और तीन हमारा आंसर बिल्कुल ठीक है। भिलसा मध्य प्रदेश में और गिरिनगर, गिरी तो देखो नाम से भी आप देखते हैं, अभी वर्तमान में जो गिर पहाड़ियों वाला क्षेत्र है उसके अकॉर्डिंग हम पहचान सकते हैं कि गिरिनगर तो गुजरात में ही रहा होगा, है ना। लेकिन इन दो को आप बहुत अच्छे से बहुत आसानी से एलिमिनेट कर सकते थे। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन था, आंसर आप सभी को मिल चुका है। आइए आगे बढ़ते हैं। प्राचीन भारतीय गुप्त राजवंश के समय के संदर्भ में नगर, घंटाशाला, कदुरा और चोल किस लिए विख्यात थे? याद रखिए चोल एक नगर का नाम है यहाँ पर, है ना। घंटाशाला, कदुरा और चोल किस लिए विख्यात थे, किस लिए प्रसिद्ध थे? विदेशी व्यापार करने वाले बंदरगाह, शक्तिशाली राज्यों की राजधानियां, उत्कृष्ट प्रस्तर कला यानी पत्थर की कला तथा स्थापत्य से संबंधित स्थान या बौद्ध धर्म के महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल। तो आप सभी को पता होना चाहिए विदेशी व्यापार के संदर्भ में जो बंदरगाह है, ये तीनों नाम घंटाशाला, कदुरा और चोल बंदरगाहों के नाम है। यदि आप बात करेंगे घंटाशाला और कदुरा की, तो ये पश्चिमी तट पर पाए जाने वाले बंदरगाह आपको दिखेंगे और चोल हमें पूर्वी तट पर पाया मिलता है, है ना। आप क्या कर सकते हैं, इनकी लोकेशन को ज़रूर देख सकते हैं कि कहाँ पर या किस राज्य में यह अवस्थित थे, उससे आपकी तैयारी थोड़ी बेहतर होती है। हो सकता है UPSC राज्य का नाम पूछ ले कि घंटाशाला, चोल या कदुरा इस राज्य में सुमेलन के लिए आपको दे दे, तो वहाँ पर जाकर आप देखेंगे तो आपको लंबे समय तक चीज़ें याद रहेंगी। ओके, आगे बढ़ते हैं। भारत के इतिहास के संदर्भ में, सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। परिव्राजक, परित्यागी एवं भ्रमणकारी। परिव्राजक जिसने कुछ अपना त्याग दिया हो और भ्रमण पर, सन्यासी टाइप में जिसे हम बात करते हैं, तो परिव्राजक ठीक है, आ, पहला ठीक है। श्रमण, श्रमण आप सभी जानते हैं साधु संतों को, या आ, हम कहते हैं वही सन्यासी लोगों की तरह जो साधु संत होते हैं या पुरोहित होते हैं, पुजारी होते हैं। पुजारी तो हम नहीं कह सकते, लेकिन जिन्होंने संन्यास ले लिया है, है ना, इस तरह के लोग। उच्च पद पर प्राप्त पुजारी, उच्च पद प्राप्त पुजारी, तो हम जानते हैं कि श्रमण उच्च पद प्राप्त पुजारी नहीं होते, ये साधु संत होते हैं, या जिसे हम कहते हैं ना कि श्रमण, श्रमण होते हैं कि मतलब में अपना खाना भोजन मांग के खाते हैं, लोगों से मांगते हैं और फिर बस संन्यास के रूप में इधर से उधर घूमते रहते हैं। <coughs> सॉरी, तो इस वजह से श्रमण को हम गलत कर देंगे। उपासक क्या होता है? उपासना करने वाला, बौद्ध धर्म का साधारण अनुगामी, है ना, साधारण अनुगामी जो साधारण रूप से बौद्ध धर्म में शामिल हुआ है, वह कोई मॉन्क नहीं है, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं उपासक, ये भी ठीक है। तो पहला और तीसरा हमारा ठीक है, दूसरा हमें गलत कर देना है। ओके, बी हमारा सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में पार परामिता शब्द का सही विवरण निम्नलिखित में से कौन सा है? सूत्र पद्धति में लिखे गए प्राचीनतम धर्मशास्त्र पाठ, इसे कहते हैं परामिता। वेदों के प्राधिकार को अस्वीकार करने वाला दार्शनिक संप्रदाय, क्या हमने ऐसा कोई संप्रदाय सुना है परामिता के जैसा जिसमें नाम आया हो परामिता, है ना, तो हमने तो नहीं सुना। परिपूर्णताएं जिनकी प्राप्ति से बोधिसत्व पथ पथ प्रशस्त हुआ, हाँ ये वाला सही है। देखिए बौद्ध धर्म में बोधिसत्व की एक अवधारणा है जिसके अंतर्गत एक सिद्ध पुरुष अपने कर्मों से दूसरों को मोक्ष के मार्ग पर ले जाने का काम करता है, वह दूसरों के लिए कर्म करता है और दूसरों को मोक्ष की प्राप्ति के लिए कार्य करता है। यह बोधिसत्व की क्या है, अवधारणा है, सामान्य भाषा में लेमैन टर्म में हम समझ सकते हैं। इसी अवधारणा के अंतर्गत एक व्यक्ति को बोधिसत्व के लिए, बोधिसत्व की प्राप्ति के लिए किस किस तरह के आयाम या किस किस तरह की चीज़ें अपने जीवन में अपनानी होती है, उन्हीं को हम परिपूर्णताएं कहते हैं, या वही चीज़ें हैं जो एक व्यक्ति को बोधिसत्व बनने के लिए अपनाने की आवश्यकता है, और उन्हीं चीज़ों को या उसी बात को हम क्या कहते हैं, परामिता कहते हैं। तो हमारा इसका आंसर होगा सी, वे परिपूर्णताएं या वे बातें जिनकी प्राप्ति से बोधिसत्व का मार्ग प्रशस्त हुआ है ना, तो वे चीज़ें अपने अंदर इंक्लूड करना, अपने अंदर शामिल करना, किसको शामिल करना, परामिता को शामिल करना, उन परिपूर्णताओं को शामिल करना जिससे हमें बोधिसत्व की प्राप्ति हो सके। तो सी हमारा बिल्कुल ठीक आंसर यहाँ पर हो जाता है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन, भारतीय इतिहास के संदर्भ में 1884, थोड़ा मॉडर्न इंडिया में आ चुके हैं, रखमाबाई मुकदमा किस प्रकार, किस पर केंद्रित था? तो देखिए रखमाबाई या फिर आपने सुना होगा रुक्माबाई, इनके संबंध में सबसे अच्छी बात, सबसे बड़ी बात, ब्रिटिश भारत में, ब्रिटिश भारत में प्रथम पेशेवर महिला डॉक्टर थी ये, पेशेवर महिला डॉक्टर प्रथम, कितनी बड़ी बात है, है ना। तो ये डॉक्टर के रूप में तो जानी गई, लेकिन इनका जो सामाजिक संदर्भ में जो काम था वह महिलाओं के विवाह को लेकर जो सहमति की आयु होती है या शारीरिक संबंधों को लेकर जो सहमति की आयु होती है और दाम्पत्य जीवन में महिलाओं के अधिकारों की बात जब आती है उसके संबंध में इन्होंने काफ़ी महत्वपूर्ण लड़ाई लड़ी। और सहमति की आयु अधिनियम 1891 था आई थिंक, अधिनियम 1891 को लागू करवाने में इनका बड़ा योगदान रहा है ना। तो सहमति की आयु से संबंधित और दाम्पत्य अधिकारों से संबंधित इनका बड़ा योगदान रहा हमारे समाज में। तो रुक्माबाई इसलिए भी फेमस है, बाकी डॉक्टर के रूप में तो ये जानी जाती हैं। पहला शिक्षा को लेकर बहुत ज़्यादा ये जो केस की बात कर रहे हैं, रुक्माबाई किस पर केंद्रित थी, तो ज़्यादातर वह इनमें महिलाओं के शारीरिक अधिकारों के संबंध में वह ज़्यादा क्या थी, चर्चा में रहती थी, है ना। शिक्षा के बारे में इतना उनका योगदान हम नहीं कह सकते, लेकिन दो और तीन हमारा यहाँ पर सही आंसर होता है। ओके, आगे बढ़ते हैं।
निम्नलिखित में से किस कारण से भारत में 20वीं शताब्दी के आरंभ में नील की खेती का ह्रास हुआ? क्या कारण ऐसा रहा कि पहले तो अंग्रेज हमसे ज़बरदस्ती नील की खेती करवाया करते थे, लेकिन 20वीं शती की शुरुआत में, 20वीं शती का मतलब 1901 से, हाँ, और अगर पूरी शताब्दी तक जाएंगे तो 2000 तक, राइट। तो 20वीं शताब्दी के शुरुआत में, आरंभ में नील की खेती में कमी क्यों आने लगी? एक समय था अंग्रेज हमें मारा करते थे, ज़बरदस्ती शोषण करते थे कि नील की खेती करनी है, लेकिन बाद में नील की खेती, खेती में क्या हुई, कमी आना शुरू हुई, क्योंकि आधुनिक विश्व में नए नए कृत्रिम रूप से नए नए रंगों का आगमन हो चुका था और अब नील की खेती करना उतना लाभदायक नहीं रह गया था जितना पहले के समय में हुआ करता था। तो जब फ़ायदा नहीं है, लाभ नहीं है, तो अंग्रेज उसको बढ़ावा भी नहीं देंगे। अब अंग्रेज अपना हाथ पीछे खींचने लगे थे, तो नील की खेती अलाभकर होना शुरू हो गई थी। तो इसका जो आंसर हमें मिलेगा, नई खोजों के कारण विश्व बाजार में इसका अलाभकर हो, होना था, है ना। नई नई खोजें हो चुकी थी, तो अब बाजार में कृत्रिम रंगों को ज़्यादा महत्व दिया जाता था, ना कि नील को। तो ये हमारा इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। वेलेजली ने कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी। आपको भी पता है किस लिए की थी। तो बिल्कुल हम जानते हैं कि जो सिविल अधिकारी थे, सिविल सेवा के लोग थे, उनके प्रशिक्षण के लिए उन्होंने क्या किया था, भारत में एक फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी। लेकिन इसका क्या हुआ था, विरोध हुआ था और यहाँ पर इसे वापस से बंद करना पड़ा था। तो क्या हुआ था, उसे लंदन में स्थित बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने ऐसा करने के लिए कहा था क्या? अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने कहा होता तो क्या उन्हें बंद करना पड़ता? नहीं ना, तो ये गलत है। वह भारत में प्राच्य ज्ञान के प्रति अभिरुचि पुनः जागृत करना चाहता था, तो ऐसी कोई भी मंशा उनकी नहीं थी। वह विलियम केरी तथा उसके सहयोगियों को रोजगार प्रदान करना चाहता था। नहीं, इस तरह की हवा हवाई बातें नहीं करनी है। वह ब्रिटिश नागरिकों को भारत में प्रशासन हेतु प्रशिक्षित करना चाहता था, सिविल सेवकों के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम के तौर पर वो यहाँ पर करना चाहता था, और यह ही ठीक है। डी हमारा इसमें बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन रहेगा। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन काफ़ी इजी क्वेश्चन मैं मानता हूँ इसे, ज़्यादा कुछ नहीं है। भारत के इतिहास के संदर्भ में उलगुलान, उलगुलान अथवा महान उपद्रव निम्नलिखित में से किस घटना का विवरण था? तो क्या ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ दूं, क्या आप इसे अटेम्प्ट कर पाएंगे?
उलगुलान, काफ़ी इजी क्वेश्चन। क्या 1817 के विद्रोह में इस बात को कहा गया था या इस नारे को दिया गया था या इसका नाम रखा गया था? क्या 1921 में मोपला विद्रोह में या नील का विद्रोह जो हुआ था उसमें, या फिर सबसे महत्वपूर्ण बिरसा मुंडा का जो विद्रोह हुआ था 1899 से 1900 में, उसका जो नाम था उलगुलान रखा गया था। उलगुलान का मतलब होता है महान उपद्रव या महान विद्रोह, है ना, ग्रेट रिवॉल्ट। ठीक है, तो ये डी हमारा यहाँ पर इसका सही आंसर हो गया है। पूछेंगे आपसे भी कुछ क्वेश्चन करेंगे इसके संबंध में आगे आने वाले क्वेश्चंस में। प्राचीन भारत में विद्वानों या साहित्यकारों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पाणिनि आपको पूछा है, अमर सिंह जिन्होंने अमर कोश लिखा, राइट, अमर कोश लिखा, और कालिदास के बारे में आपसे पूछा गया है। पाणिनि पुष्यमित्र शुंग से संबंधित हैं। पुष्यमित्र शुंग के बारे में आपको जानकारी हो तो आप पाएंगे कि ये मौर्योत्तर काल के से संबंधित शुंग शासक हैं। पाणिनि हम देखते हैं कि महापद्मनंद, महापद्मनंद के मित्र के रूप में भी हम देखते हैं, तो उन्हीं के काल से संबंधित ये रहे हैं, नंद वंश से संबंधित। ठीक है, पाणिनि की एक महत्वपूर्ण कृति या महत्वपूर्ण ग्रंथ अष्टाध्यायी आप सभी को पता होनी चाहिए। अष्टाध्यायी संस्कृत के एक तरह से संस्थापक या शुरू करने वाले, स्थापना करने वाले व्यक्ति, बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति हमारे इतिहास की दृष्टि से। तो सॉरी, इसको हमें गलत कर देना है क्योंकि पुष्यमित्र शुंग से संबंधित ये नहीं थे। अमर सिंह हर्षवर्धन से संबंधित नहीं थे। अमर सिंह भी Chandragupta Maurya, sorry Chandragupta two, Chandragupta second से संबंधित थे और कालिदास भी चंद्रगुप्त सेकंड से ही संबंधित थे। तो इसको भी हमने गलत कर देना है। हमारा जो आंसर होगा वो केवल तीसरा सही है, पहला गलत है, दूसरा भी गलत है, तीसरा, केवल तीन हमारा सही ऑप्शन, सी हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर होगा, राइट। आगे बढ़ते हैं। भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। यहाँ पर तीन नाम दिए हुए हैं और क्या इनका मतलब ये होता है। औरंग राजकोष का प्रभारी, बेनियान ईस्ट इंडिया कंपनी का भारतीय एजेंट और मिरासीदार या मिरासदार राज्य का नामित राजस्व दाता। तो देखिए, औरंग एक फारसी भाषा का शब्द है, फारसी शब्द है। इसका मतलब होता था, जैसे हम भंडारण के लिए किसी जगह का यूज़ करते हैं ना, फॉर एग्जांपल वेयर हाउस, हम इंग्लिश में कहते हैं वेयर हाउस, भंडारण के लिए जो स्थान होता है अनाजों के लिए, तो औरांग उस स्थान को कहते थे, वेयर हाउस को एक तरह से। तो ये वाला हमारा गलत है। आ, इसका क्या होता है, वेयर हाउस में लिख सकता हूँ यहाँ पर वेयर हाउस, ठीक है, बेनियान, ठीक है, वणिक से बना है, जो हम व्यापारी की बात करते थे, अंग्रेजों ने इसको तोड़ मरोड़ कर बेनियान कर दिया। और ईस्ट इंडिया कंपनी का भारतीय एजेंट के संदर्भ में यह बात करेक्ट है, बेनियान हम इसी को कहते हैं। मिरासीदार जो वंशानुगत, जिनको जो जमींदार थे, वंशानुगत भूमिधारी वर्ग जो था उसे हम मिरासदार कहते हैं। और इसमें लिखा हुआ है कि राज्य का नामित राजस्व दाता, तो जब उनके पास भूमि थी तो वो राज्य को राजस्व भी देते होंगे, तो राज्य का राजस्व दाता भी उन्हें कहना ठीक है। तो हम हमारे हमने पहला गलत कर दिया, दूसरा और तीसरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो दो और तीन यानी बी हमारा सही उत्तर हो जाता है, राइट। आगे बढ़ेंगे। भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। स्थाविरवादी महायान बौद्ध धर्म से संबंध है, क्या यह बात ठीक है? स्थाविरवादी महायान बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं है। स्थाविरवादी जो बौद्ध धर्म की हीनयान शाखा है उससे संबंधित है। और तो बौद्ध धर्म, जैन धर्म वगैरह आपके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उनको अच्छे से पढ़ना है। ये जब हम गलत करते हैं तो दो ऑप्शन हमने हटा दिए, हमें पता है कि तीसरा तो ठीक है, यानी महासंघिकों द्वारा बुद्ध को देवत्व रोपण ने महायान बौद्ध धर्म को प्रोत्साहित किया, ठीक है। और दूसरे की अब हमें देखना है कि दूसरा सही है या नहीं है। तो लोकोत्तरवादी संप्रदाय बौद्ध धर्म के महासंघिक संप्रदाय की एक शाखा है। एक दूसरा संप्रदाय लोकोत्तरवादी संप्रदाय, ये महासंघिक संप्रदाय की एक शाखा है, ये बात करेक्ट है। और तीसरा हमने देखा बिल्कुल ठीक है, बी हमारा यहाँ पर सही उत्तर हमें देखने को मिलता है। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ। निम्नलिखित में से कौन सा कथन औद्योगिक क्रांति के द्वारा 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में, आपको ये इस तरह के शब्दों पर ध्यान देना है अपने उत्तर को देखने से पहले, में भारत पर पड़े प्रभाव की सही व्याख्या करता है। देखो वापस से देखते हैं, औद्योगिक क्रांति के द्वारा 19वीं शती का पूर्वार्ध आप किसे कहेंगे? 1801 से 1850 यह हुआ पूर्वार्ध, और 1851 से 1900 ये क्या हुआ? उत्तरार्ध, है ना। I hope कि इन सब चीज़ों को तो आप समझते हैं, इनमें तो आपको दिक्कत नहीं होती।
ये पूर्वार्ध और उत्तरार्ध है, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि प्रभाव में सही व्याख्या करता है, मतलब जो औद्योगिक क्रांति की वजह से अठारहवीं सॉरी उन्नीसवीं सदी के पूर्वार्ध में 1850 तक भारत के ऊपर किस तरह का प्रभाव पड़ा था। भारतीय दस्तकारी उद्योग नष्ट हो गए थे, ये बात बिल्कुल करेक्ट है, ये हमारा आंसर यहाँ पर होगा। भारतीय दस्तकारी उद्योग नष्ट हो गए थे क्योंकि औद्योगिक क्रांति आ चुकी थी और मशीनों का दौर आ चुका था, तो भारत एक कच्चे माल का आपूर्तिकर्ता बनकर रह गया था। भारत से कच्चा माल जाता था परंतु वह तैयार माल के रूप में वापस यूरोप से आता था और वो बहुत महंगा होता था हमारे यहाँ पर, या बहुत महंगा नहीं भी होता था तो भी हमसे क्या, तो कच्चा माल जाने लग गया और वहाँ से महंगा नहीं, वहाँ से बहुत सस्ती दरों पर तैयार माल आता था। तो अंग्रेजी माल की क्या हुई, यूरोपियन माल का भरमार हो गई भारत में, और भारत के जो उद्योग थे, दस्तकारी उद्योग, जो हैंडक्राफ्ट हैंडीक्राफ्ट जो था भारत का, वे उद्योग क्या हुए, प्रभावित हुए बुरी तरह से, क्योंकि अब उनके माल की बिक्री बिल्कुल कम हो चुकी थी। ना तो उन्हें कच्चा माल मिल पाता था सही दर पर, और जब वो अपना माल बनाकर बेचने जाते थे तो उनके माल से बहुत ही कम दर पर यूरोपियन माल वहाँ पर उनके सप्लीमेंट के रूप में या उसके अतिरिक्त उसके ऑप्शन के रूप में, विकल्प के रूप में लोगों को मिल जाता था। तो देखिए, बाज़ार में जाने वाला व्यक्ति कोई भी हो, उसे जो माल सस्ता दिखता है, क्वालिटी ठीक है, सस्ता भी है, क्वालिटी भी ठीक है, तो वह उसे प्रीफर करता है। फिर वो यह नहीं देखता कि ये चाइना का है या कहीं और का है या इंडिया का है, है ना। तो इस तरह से वही प्रभाव पड़ता था और इसकी वजह से दस्तकारी उद्योग पर बुरा प्रभाव हमें देखने को मिला। भारत के वस्त्र उद्योग में मशीनों का बड़ी संख्या में प्रवेश हुआ। देखो, भारत में तो मशीनें वो लेकर ही नहीं आए, उन वो तो हमारे यहाँ से कच्चा माल लेकर जाते थे और तैयार माल को यहाँ पर डंप कर देते थे, बहुत ज़्यादा मात्रा में ले आते थे, है ना। तो मशीनें तो हमारे यहाँ पर कहाँ आई, मशीनें आई होती तो हम औद्योगिक रूप से अभी कितने आगे होते, राइट। देश के अनेक भागों में रेलवे लाइनें बिछाई गई बिछाई गई थी, लेकिन यहाँ पर ध्यान देने की आवश्यकता है, 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में नहीं बिछाई गई, 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में बिछाई गई थी, तो इसलिए इसको हमने गलत कर देना है। ब्रिटिश उत्पादन के आयात पर भारी शुल्क लगाया गया था। जी नहीं, ब्रिटिश उत्पाद के आयात को बहुत ही आसान बना दिया गया था और जो भारत का कच्चा माल बाहर भेजने की कोशिश की जाती थी उस पर कई गुना टैक्स बढ़ा दिया गया था। तो ब्रिटिश माल के आयात को तो आसान बना दिया गया था, उस पर टैक्स को बहुत ज़्यादा कम कर दिया गया था, तो यह भी गलत है। पहला हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ओके, भारत के इतिहास में निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। राजा भोज के अधीन प्रतिहारों का उदय, महेंद्र वर्मन प्रथम के अधीन पल्लव सत्ता की स्थापना, परांतक प्रथम द्वारा चोल सत्ता की स्थापना और गोपाल द्वारा पाल राजवंश की स्थापना। उपयुक्त घटनाओं का प्राचीन काल से आरंभ कर सही कालानु कालानुक्रम क्या है? तो इनका सही कालानुक्रम जब आपको बताना होता है तो आप क्या देखते हैं कि अगर हम बात करें पल्लव वंश की, तो पल्लव वंश की शुरुआत हम देखते हैं कि 275 से आठ सौ सत्तानवे एडी तक हमें पल्लव वंश उपस्थित नजर आता है। 275 से इसकी शुरुआत हो जाती है। इसके बाद में अगर हम बात करें गोपाल द्वारा जो पाल वंश की बंगाल वाले क्षेत्र में जो पाल वंश की स्थापना की गई थी तो 770 एडी में यह काम हुआ था, राइट। 770 एडी या सीई भी हम कह सकते हैं, एनाडोमिनी या फिर कॉमन एरा, ठीक है। और इसके बाद अगर बात करें महेंद्र वर्मन को हमने देख लिया, परांतक प्रथम को अगर आप देखेंगे तो लगभग 900 से 955 के बीच में ये चोल काल रहा था। परांतक प्रथम ने 900 एडी में कम से कम लगभग इसको क्या किया था, स्थापित किया था। और राजा भोज के अधीन प्रतिहारों का उदय आप देखेंगे तो आरंभिक मध्यकाल की बात जब हम करेंगे तो 835 से 880 का काल यह हमें देखने को मिलता है, 880 एडी का काल। तो सबसे पहले क्या घटित हुआ, आ, पर महेंद्र वर्मन प्रथम के अधीन पल्लव की सत्ता, तो दो पहले आ जाएगा। फिर क्या हुआ, गोपाल द्वारा पाल वंश की स्थापना, चार आ जाएगा। फिर हमें देखने को मिलता है राजा भोज के अधीन प्रतिहारों का उदय, क्योंकि 835 एडी की बात है, एक को हम लेकर आएंगे, और तीन सबसे लास्ट में चोल के द्वारा, क्योंकि हम बात कर रहे हैं 900 एडी की, तो तीसरा ऑप्शन क्या आ गया हमारा, दो चार एक तीन, और आपको दो चार एक तीन मिलेगा सी में, तो हमारा उत्तर जो रहेगा वह होगा ऑप्शन सी। ठीक है, इसे थोड़ा सा टफ कहा जा सकता है क्योंकि बहुत सारे ईयर्स आपको इस तरह से याद नहीं रहते, लेकिन जब आप थोड़ा आइडिया लगाते हैं कि भोज के दिन प्रतिहार कौन कब का है, इसके टाइम ड्यूरेशन क्या रही होगी, तो अगर आपको मोटा मोटा हिस्ट्री का एक आइडिया है तो आप चीज़ों को सोल्व कर सकते हैं, राइट। तो ये सी हमारा उत्तर यहाँ पर देखने को मिलता है। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। निम्नलिखित में से कौन सा उपवाक्य उत्तर हर्षकालीन स्रोतों में प्रायः उल्लिखित हुई हुंडी के स्वरूप की परिभाषा करता है। हुंडी क्या था? व्यापार में जो दूर दराज का व्यापार होता था उसमें रुपयों को कैरी करना एक बड़ा चैलेंज होता था। तो जो ईमानदार और साख वाले व्यापारी होते थे वो एक कागज़ लिखकर, एक नोट बनाकर भेजते थे कि इतने का माल दे देना या इतने का माल ले लेना, है ना, ये है, जब आप ये मुझे दिखाओगे तो मैं ये पैसा आपको दे दूंगा, भुगतान कर दूंगा। तो ये एक तरह का व्यापार के दौरान विनिमय पत्र हुआ करता था, जिससे रास्ते की लूट खसोट से बचने के लिए और, और भी मतलब में व्यापार के संचालन को लेकर इसका इस्तेमाल होता था। हुंडी, मुझे नहीं लगता ये शब्द से आप अपरिचित होंगे, आपने इसको ज़रूर सुना होगा। सी हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर होता है। आगे बढ़ते हैं। स्वतंत्रता संग्राम के समय लिखी गई सखाराम गणेश देउस्कर की पुस्तक देशेर कथा, कौन सी पुस्तक है? देशेर कथा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस पुस्तक में औपनिवेशिक राज्य द्वारा मस्तिष्क की सम्मोहक विजय के विरुद्ध के विरोध में चेतावनी दी। इस पुस्तक ने स्वदेशी नुक्कड़ नाटकों तथा लोक गीतों को प्रेरित किया और देउस्कर द्वारा देश शब्द का प्रयोग बंगाल क्षेत्र के विशिष्ट संदर्भ में किया गया था। तो जब आप देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर फोर्टीन या फिफ्टींथ, तो आप पाते हैं कि इस पुस्तक में मतलब मैं देउस्कर साहब ने जो ये किताब लिखी थी ये बंगाल के साइड में लिखी थी, बंग, बांग्ला थे ये, और यहीं से जो स्वदेशी आंदोलन का समय था इन्होंने अपनी इस किताब से बंगाल में स्वदेशी आंदोलन को लेकर बड़ा प्रोत्साहन दिया, स्वदेशी आंदोलन को प्रोत्साहन मिला और अंग्रेज़ों के विरुद्ध लोगों की एक मानसिकता बनी कि अंग्रेज़ हमें किस तरह से परेशान कर रहे हैं। तो पहला जो स्टेटमेंट है कि इस पुस्तक में औपनिवेशिक राज्य द्वारा मस्तिष्क की सम्मोहक विजय के विरोध में चेतावनी दी गई, ये बात ठीक है। इस पुस्तक ने स्वदेशी नुक्कड़ नाटकों तथा लोकगीतों को प्रेरित किया, ये भी बात ठीक है। और देउस्कर द्वारा देश शब्द का प्रयोग बंगाल क्षेत्र के संदर्भ में किया गया था। UPSC ने इस कथन को गलत माना है। मैं आपको एक बात बता दूं कि 2020 के पेपर में UPSC ने कुछ क्वेश्चंस को लेकर डाउट भी था, काफ़ी डाउटफुल वो ईयर रहा था और UPSC ने दो बार आंसर की जारी की थी। तो जब पहली बार UPSC ने आंसर की जारी की तो उसमें इसका उत्तर बी माना गया था, यानी पहले को गलत माना गया और तीसरे को सही माना गया। लेकिन सेकंड बार अपडेटेड वर्जन में जब UPSC ने आंसर की जारी की तो UPSC ने माना कि तीसरा गलत था और दो, एक और दो यानी ए इसका सही आंसर है। आगे एक क्वेश्चन आएगा, उसमें भी इसी तरह की डिबेट वहाँ पर हुई थी, उसके बारे में हम बात भी करेंगे। तो यहाँ पर हमें जो इसका उत्तर मानना है एक और दो मानना है, और हमें यह समझना है कि जो देउस्कर साहब ने देशेर कथा लिखी थी उसमें देश का मतलब संपूर्ण भारत से लिया था, ना कि सिर्फ बंगाल वाले क्षेत्र से। ओके, आई होप आपको यह बात समझ में आई होगी। आगे बढ़ते हैं। गांधी, देखिए यही वो क्वेश्चन है जिसमें एक और डिबेट था। यूपीएससी ने इसका आंसर अभी माना है दो तीन चार। इससे पहले जब पहली बार उन्होंने आंसर की जारी की थी तो इसका उत्तर माना था एक दो और चार। अभी बात करते हैं गांधी इरविन समझौता, हम सबको पता है कब हुआ था। गांधी इरविन समझौता आपको देखने को मिलता है मार्च 1931 में, ठीक है। और गांधी जी, इनका इरादा क्या था, अंग्रेजों का, इरविन का इरादा क्या था? इनका इरादा था कि लंदन में जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हो रही है, जो गोलमेज सम्मेलन हो रहा है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने बिल्कुल भी भाग नहीं लिया था, तो उसको एक तरह से उसका कोई औचित्य ही नहीं रहा था, क्योंकि भारत के का प्रतिनिधित्व करने वाली सबसे बड़ी पार्टी, या पार्टी कहना ठीक नहीं, सबसे बड़ी बड़ा संगठन तो उपस्थित ही नहीं था लंदन में जो भारत के हितों के बारे में बात करता है। तो पहला गोलमेज सम्मेलन एक तरह से निरर्थक तरह का रहा था। तो फिर सेकंड गोलमेज गोलमेज सम्मेलन से पहले जो हमारे वायसराय थे इरविन, उन्होंने गांधी जी से बात की, उन्हें कहा गया गांधी जी से बात करने के लिए। तो उन दोनों के बीच में मार्च 1931 में एक समझौता हुआ और इस समझौते में कांग्रेस तैयार हुई, कांग्रेस राजी हुई गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने को लेकर, है ना। तो इस तरह के कुछ उद्देश्य उसके रहे हैं, आप जब पढ़ते हैं तो डिटेल में देखते हैं उनको। तो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लेने के लिए कांग्रेस को आमंत्रित करना, तो अगर पहली नज़र में देखते हैं तो ये स्टेटमेंट हमें ठीक लगता है, और जब पहली आंसर की में भी देखते हैं तो यूपीएससी ने इस स्टेटमेंट को करेक्ट माना था, ठीक है। तो हमें भी देखने में ठीक ही लग रहा है, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। असहयोग आंदोलन के संबंध में जारी किए गए अध्यादेशों को वापस लेना। उस समय जो आंदोलन चल रहा था वह चल रहा था सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट, यानी सविनय अवज्ञा आंदोलन। और गांधी जी का असहयोग आंदोलन का मतलब गांधी जी की जो अप्रोच होती थी आंदोलन करने की कि हम सहयोग नहीं करेंगे, हम लड़ाई भी नहीं करेंगे, हम सहयोग ही नहीं करेंगे। तो उस संदर्भ में अगर इसको माने और उस असहयोग आंदोलन की जगह अगर इसको हम ये माने कि सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट जो है उसके संबंध में हमने कुछ समय के लिए चीज़ों को रोक दिया था जब तक हम वापस सेकंड गोलमेज सम्मेलन में जाकर नहीं आए, तो ये बात भी ठीक है।
राइट, क्योंकि upsc ने इसको सही माना है दोनों में ही, और सही भी है, है ना। असहयोग की जगह हम सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट मानेंगे। असहयोग का मतलब हुआ गांधी जी की जो नीति थी आंदोलन करने की, उस नीति के परिप्रेक्ष्य में बात हो रही है। पुलिस की ज्यादतियों की जांच करने हेतु गांधी जी के सुझाव की स्वीकृति। आप बताइए क्या गांधी जी के सुझाव को स्वीकार कर लिया गया था? तो इस सुझाव को स्वीकार नहीं किया गया था, ठीक है। तो तीसरा हमने गलत करना है, और इसमें तो तीसरा नहीं माना, लेकिन यहाँ पर upsc ने किस हिसाब से इसको तीसरा सही माना है यह देखने वाला मुद्दा था। फिर बात करें केवल उन्हीं कैदियों की रिहाई जिन पर हिंसा का अभियोग नहीं था, तो यह बात ठीक है, है ना, यह बात ठीक है। तो अगर हम देखें तो एक, दो और चार ठीक आंसर बन रहा है। और अगर जिस तरह से upsc कह रही है कि अगर ये गलत है, हाँ, मतलब मैं पहले को अगर हम गलत मान लें दूसरी आंसर की के अकॉर्डिंग, तो भी फिर हमें दूसरा और चौथा हमारा उत्तर होता है। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि जो डाउट रहा था 2020 के आंसर की इसको लेकर, वो मैंने आपके सामने रख दिया है। अब आप अपनी समझ के अनुसार इसको देख लें। डिस्कस करना हमारा मकसद था, हमारा जो लक्ष्य है वह यह है कि क्वेश्चंस आपको डिस्कस हो जाए। तो आपको क्या कर लेना है, गांधी इरविन समझौते को अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। इस डिबेट में मत चले जाना कि ऐसा क्यों हुआ, किस लिए हुआ, तो गड़े हुए मुर्दे उखाड़ने से कोई मतलब नहीं है, अपनी तैयारी को अच्छा करना है, ठीक है। तो गांधी इरविन समझौता और गोलमेज सम्मेलन वाला जो पॉइंट आता है आपके सिलेबस में, उसको हमें अच्छे से कवर कर लेना है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जा सकते हैं, राइट। तो आगे बढ़ते हैं। अस्पृश्य समुदाय के लोगों को लक्षित कर प्रथम मासिक पत्रिका विटाल विध्वंसक, विटाल विध्वंसक, ये मासिक पत्रिका थी, किसके द्वारा प्रकाशित की गई? तो गोपाल बाबा वलंगकर, या फिर इन्हें हम गोपाल कृष्ण भी के नाम से भी जानते हैं, गोपाल कृष्ण। इन्होंने अछूत समुदाय के लिए, अस्पृश्य समुदाय के सामाजिक आर्थिक उत्थान की दिशा में कार्य करने के लिए इनको टारगेट करते हुए, जो उस वक्त ब्राह्मणवादी प्रवृत्ति चरम पर थी, उस प्रवृत्ति के विनाश के लिए उसको चुनौती देते हुए एक मासिक पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया था, विटाल विध्वंसक, है ना। और किसने किया था? गोपाल बाबा वलंगकर ने। 1888 में इनके द्वारा यह पत्रिका प्रकाशित की जानी शुरू की गई थी, 1888 में, ठीक है। ईयर वैसे तो हो सकता है हिस्ट्री में आपसे पूछ लिया जाए, लेकिन ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये पुस्तक या ये मैगजीन है। आगे बढ़ते हैं।
भारत के इतिहास के संदर्भ में कुल्याव्याप, कुल्याव्याप और द्रोणाव्याप शब्द क्या निर्दिष्ट करते हैं? तो देखिए, जब हम बात करते हैं आरंभिक मध्यकालीन इतिहास की, तो बंगाल वाले रीजन में हमें कुछ इकाइयाँ मिलती है भू माप की, भूमि माप की, भूमि मापन की इकाइयाँ बंगाल वाले रीजन में। तो वही इकाइयों में से दो नाम ये हैं, कुल्यावाप और द्रोणवाप। ठीक है, तो किससे संबंधित है? भूमि के माप से संबंधित ये दोनों शब्द आपको देखने को मिलते हैं। लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं और ये अंतिम क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से किस शासक ने अपनी प्रजा को इस अभिलेख के माध्यम से परामर्श दिया? एक अभिलेख है, उसमें क्या लिखा हुआ है वह आपसे पूछ रहा है और बताना है कि क्या है। कोई भी व्यक्ति जो अपने संप्रदाय को महिमा मंडित करने की दृष्टि से अपने धार्मिक संप्रदाय की प्रशंसा करता है या अपने संप्रदाय के प्रति अत्यधिक भक्ति के कारण अन्य संप्रदायों की निंदा करता है, वह अपितु अपने संप्रदाय को गंभीर रूप से हानि पहुंचाता है। यदि वर्तमान परिदृश्य में भी हम देखें तो भारतीय इतिहास का, प्राचीन भारत का सम्राट अशोक का यह शिलालेख या यह आ, क्या कह सकते हैं अभिलेख वर्तमान में भी हमें क्या देता है, बहुत बड़ी सीख देता हुआ नजर आता है, है ना। तो इसके मतलब को अगर हम समझना चाहें तो हमारे लिए बड़ी सीख यह है। तो अशोक का अभिलेख यह रहा था और अशोक की धम्म नीति बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध, अशोक की आ, मतलब मैं क्या कहते हैं नि, निष्पक्षता धर्म को लेकर, जिसे हम कहते हैं धर्म निरपेक्षता की नीति, धर्म सहिष्णुता की नीति, काफ़ी हद तक हम जानते हैं, उसके बारे में पढ़ते भी हैं और वर्तमान परिप्रेक्ष्य में भी उसका, उसकी प्रासंगिकता को हम समझ सकते हैं। तो ये हमारे आज के 19 क्वेश्चन थे। 2020 के क्वेश्चन को हमने डिस्कस किया। 2019 के क्वेश्चन अगले वीडियो में आपको डिस्कस कर दिए जाएंगे। अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, हमें बहुत ज़्यादा पढ़ना है, एग्ज़ाम नज़दीक आ चुका है। अपनी स्टडी ड्यूरेशन को बढ़ाइए, समय को बढ़ाइए पढ़ने के को, लेकिन एक टारगेटिव होते हुए एक डायरेक्शन के साथ में पढ़ें, है ना। कुछ भी नहीं पढ़ना है। आ, अगर आप कहेंगे, मुझे आप बताइए कमेंट करके कि किस प्रकार से 2023 में प्रीलिम्स को लेकर आपकी मैं मदद कर सकता हूँ। कुछ प्रोजेक्ट मेरे दिमाग में भी हैं, मैं किसी तरह से 2023 को बेहतर बनाने के लिए, ताकि आप लोगों का 2023 का प्रीलिम्स काफ़ी आसान बन सके, उस उस पर मैं काम भी कर रहा हूँ। आप बताइए आपको कहाँ ज़्यादा परेशानी होती है, कौन से सेक्शन में हमें काम करना ज़्यादा ज़रूरी है। फिर अगर ठीक लगता है तो उस पर भी हम काम करेंगे, वरना हम आपके लिए लगातार प्रतिबद्ध हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को यहीं पर रखेंगे। अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।